Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 35 जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है हिंदी विषय से और आज इसमें हम एक कविता पढ़ने और गाने वाले हैं, जिसका नाम है साथी हाथ बढ़ाना। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम अपनी कक्षा छठी की पाठ्यपुस्तक से एक कविता पढ़ने जा रहे हैं, जिसका शीर्षक है साथी हाथ बढ़ाना। और इसके रचनाकार या फिर गीतकार हैं साहिर लुधियानवी जी। तो चलिए गुनगुनाते हैं। साथी हाथ बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना। साथी हाथ बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना। हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीस झुकाया। फौलादी है सीने अपने, फौलादी है बाहें। हम चाहें तो पैदा कर दें चट्टानों में राहें। साथी हाथ बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना। तो बढ़िया लगा आपको ये गाना। वाकई ही ये जो कविता है, ये इसको जो गीत में पिरोया है, जो धुन में पिरोया है, वो थी जो जिन्होंने लिखा है, देखिए साहिर लुधियानवी जी, और ये एक फिल्म का गीत भी है जो कि बहुत ही मीठा है। आपको ये गीत कैसा लगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब इस काव्यांश व भावार्थ को ध्यानपूर्वक पढ़िए और गाइए। तो गा तो हमने लिया, आपको मज़ा आया ना? अब हम इसका भावार्थ भी जानते हैं। देखिए भावार्थ क्या है इसका। कवि ने इस गीत में एकता, संगठन एवं परस्पर सहयोग के महत्व को स्पष्ट किया है। यानी इस गीत में क्या झलकता है? एकता की भावना झलकती है, संगठन यानी मिलके रहने की और परस्पर सहयोग के महत्व की भावना झलकती है। मुसीबतों का सामना मिलकर किया जाता है, ये तो हम सब ही जानते हैं। एक अकेला बोझ उठाते उठाते थक जाता है, तो आपस में परस्पर सहयोग से सारी समस्याओं का हल हो जाता है। होता है या नहीं होता?
मिलकर कार्य करने से बड़ी बड़ी बाधाओं को भी पार किया जा सकता है। असंभव दिखने वाले कार्य को भी आसानी से पूरा किया जा सकता है। यह गीत नया दौर फ़िल्म के लिए लिखा गया था। अगर हो सके तो आप इसे YouTube पर देख सकते हैं। कवि ने इस गीत में मनुष्यों के हिम्मत व साहस को दर्शाया है। आज उसकी हिम्मत के कारण ही असंभव से लगने वाले कार्य भी संभव हो सके हैं। सागर में पुलों का निर्माण, जहाजों का निर्माण, पर्वतों को काटकर रास्तों का निर्माण, दुर्गम स्थानों पर ट्रेनों को जाने के लिए मार्ग बनाना और उसकी मेहनत व हिम्मत का साहस, हिम्मत, मेहनत और साहस का ही परिणाम। सीने को फौलादी बताया है, जो कि उसकी मज़बूत इच्छा शक्ति को दर्शाता है। बाहों को फौलादी कहा गया है, क्योंकि इन्हीं बाहों के सहारे वो मुश्किल से मुश्किल कार्य करने में सफल होता है। तो अब आप जानें कि इस कविता का भावार्थ क्या है। तो चलिए अब हम चल रहे हैं अपने आसान से प्रश्नोत्तर पर। देखिए, नीचे लिखे प्रश्नों को पढ़कर सही उत्तर पर निशान लगाइए। पहला प्रश्न है कि साथी हाथ बढ़ाना नामक गीत के कवि का नाम क्या है? बहुत आसान है, केदारनाथ सिंह, साहिर लुधियानवी, गुणाकार मुले या फिर महादेवी वर्मा। सही उत्तर है ख, साहिर लुधियानवी। फिर दूसरा प्रश्न है कि अपने सीने और बाहें कैसी हैं? कोमल हैं, चट्टानी है, फौलादी हैं या कठोर है? तो आपने अभी गीत सुना ही था, ग, फौलादी। जब हमने बोला था फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें। फिर तीसरा फ़िल्म तीसरा प्रश्न है, यह गीत किस फ़िल्म के लिए लिखा गया था? नया दौर, शोले, याराना या फिर जिस देश में गंगा बहती है? सही उत्तर है नया दौर। और फिर चौथा प्रश्न है, असंभव दिखने वाले कार्य भी सरल हो जाता है जब मेहनत करते हैं, मिलकर करते हैं, क और ख दोनों या स्वयं करते हैं। तो आप बताओ, ये दोनों ही सही होंगे, मेहनत करते हैं तब भी कार्य सरल हो जाता है और मिलकर करते हैं तब भी। तो इसका सही उत्तर है ग, क और ख दोनों, यानी मेहनत और मिलकर करने से कार्य सफल हो जाते हैं। और फिर पांचवा प्रश्न एक गतिविधि है, आप ऐसे कार्यों की सूची बनाइए जो मिलकर करते हैं। चलिए देखते हैं कि ऐसे कौन-कौन से कार्य हैं जो कि मिलकर किए जाते हैं। तो देखो, कई सारे काम ऐसे हो सकते हैं जो कि मिलकर किए जाते हैं, जैसे खेतों में फसल काटने का काम, घर में कोई उत्सव या समारोह हो तब भी मिलकर काम किया जाता है, सड़क बनाने का काम, स्कूल में किसी परियोजना पर किया जाने वाला काम, क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी जैसे खेलों में टीम में मिलकर खेला जाता है। तो ये सारे काम ऐसे हैं जो कि मिलकर किए जाते हैं। अगर आपको भी कोई ऐसा काम आता है तो आप वो भी लिख सकते हैं। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और टेलीग्राम ऐप पर हमारा चैनल loveneesh sirkiclass उसको ज्वाइन करना ना भूलें, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन ये भी याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण जरूर करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।